हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट और ये रीजनिंग की दूसरी क्लास है। अगर आप लोग पहली क्लास को नहीं देखें तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको Hindi, GK, reasoning, subject ability and current affair की क्लासेस मिल जाएगी। इन क्लासेस की अगर आपको फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है Education With Sahil. वीडियो के Description बॉक्स में लिंक दे दिया हूं, तो आप लोग वहां से जाके ज्वाइन हो सकते हैं। यहां पे क्लासेस का टाइमिंग देख सकते हैं। साढ़े नौ बजे Hindi लैंग्वेज की क्लास होती है, एक पैंतालीस पे जीके प्लस करंट अफेयर की क्लास होती है। पाँच पैंतालीस वाली जो क्लास होती है अब साढ़े छः बजे होती है, जो कि अभी स्टार्ट है। रीजनिंग एंड सब्जेक्ट एबिलिटी की क्लास हुआ करती है। ओके, और साथ ही इस क्लास में हम लोग बात करेंगे UP B.Ed Entrance Exam 2022 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की बुक है। आप लोग इस बुक का कवर पेज देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी बुक है बीएड एंट्रेंस एग्जाम के लिए। इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उनतालीस सौ से ज़्यादा आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और पाँच सॉल्व पेपर 2017 से 2021 तक के देखने को मिलेंगे। इसके अलावा पंद्रह प्रैक्टिस सेट पेपर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। यह पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। यह पुस्तक आपको हर मार्केट पर आसानी से मिल जाएगी। आप लोग इसे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं घर बैठे। वीडियो के Description बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, तो आप लोग इसे मंगवा सकते हैं। इसकी विषय सूची आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लोग बीएड एंट्रेंस एग्जाम की बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग इस बुक को ले सकते हैं। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे तो आप लोग चक्षु पब्लिकेशन की बुक को ले सकते हैं। ठीक है, हर क्वेश्चन का सोल्यूशन इसमें दिया गया है और साथ ही चक्षु पब्लिकेशन की भी गाइड भी आती है, तो आप लोग इस बुक को भी लेके अपनी और भी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। न्यू पैटर्न पर दोनों पुस्तकें आधारित हैं। दोनों पुस्तकें आपको हर जगह मिल जाएगी, हर मार्केट पे मिल जाएगी। ऑनलाइन भी आप लोग इसे ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। वीडियो के Description बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। आज की क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि निम्नलिखित में से अलग कौन है, यहाँ पे बताना है। यहाँ पे पनीर जैसे लिखा हुआ है, मक्खन लिखा हुआ है, दूध लिखा हुआ है, दही लिखा हुआ है, तो इसमें अलग कौन सा है ये आपको बताना है। पेन कॉपी साथ में लेके बैठिएगा क्योंकि कुछ क्वेश्चंस अभी सॉल्व करने होंगे आपको, और समय भी आपको अगर चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं, फिर आप लोग आंसर बताइएगा। तो इसमें देखिए मैं आपको बता दूं, इसमें जो आपका अलग है वो दूध है, क्योंकि पनीर और मक्खन और दही ये सब दूध से निर्मित होते हैं, दूध आपका अलग हो गया, तो ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए, जिस प्रकार उड़ना तोते से संबंधित है उसी प्रकार रेंगना किससे संबंधित है ये आपको बताना है। जिस प्रकार उड़ना तोते से संबंधित है उसी प्रकार रेंगना किससे संबंधित है? गौरैया, मगरमच्छ, मेढक, मछली। दूसरा का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। तो जिस प्रकार तोते जो हैं आसमान में उड़ते हैं उसी प्रकार मगरमच्छ जमीन पर रेंगते हैं, तो ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बीएड की पल पल की अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से आपको देखने को मिलेगी।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। जिस प्रकार ओणम जो है केरल से संबंधित है, उसी प्रकार और किससे संबंधित है आपको बताना है। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे। कुछ डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो जिस प्रकार ओणम केरल का राष्ट्रीय जो है पर्व है, तो उसी प्रकार जो बिहू है असम राज्य का प्रमुख त्यौहार है। ओके, ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। जिस प्रकार पाखंड जो है ईमानदारी से संबंधित है, उस प्रकार और किससे संबंधित है आपको बताना है। तो पाखंड देखिए ईमानदारी का विपरीतार्थक शब्द है, तो उसी प्रकार कभी कभी प्रायः का जो है विपरीतार्थक शब्द है, ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। सही विकल्प का चयन करना है इसमें आपको। तो इसमें देखिए मुसोलिनी ये एक जो है इटली का एक राजनेता था, तो ऑप्शन इसका बी वाला आपका सही हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, यदि रेल को बस कहा जाता है, इस तरीके के क्वेश्चंस अगर आपको एग्जाम में देखने को मिल जाए तो कैसे करना है मैं आपको बता दूं। यहाँ पे पूछ क्या रहा है, यदि रेल को बस कहा जाता है, बस को ट्रैक्टर कहा जाता है, ट्रैक्टर को कार कहा जाता है, पूरा आपको नहीं पढ़ना है। लास्ट में देखिए पूछ क्या रहा है, खे, तो खेत जोतने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ेगी, ये बताइए आप लोग। खेत जोता किससे जाता है, ट्रैक्टर से। अब यहाँ पे देखिए ट्रैक्टर को कहा क्या गया है, यहाँ पे देखिए ट्रैक्टर को कार कहा गया है, कार कहा गया है ना ट्रैक्टर को। ट्रैक्टर से खेत जोता जाता है, तो खेत जोतने के लिए किसका उपयोग करेंगे, कार का उपयोग करेंगे। तो यहाँ पे कार ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पे देखिए डायरेक्शन का क्वेश्चन आ गया है आपके एग्जाम में, सॉरी आपके आ, क्लास में डायरेक्शन का जो है क्वेश्चन आ गए हैं। बिल्कुल एग्जाम की तरह आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व किया करें। एग्जाम हॉल में आप लोग जैसे बैठे हैं उसी तरह बिल्कुल एक्टिव होके क्वेश्चन को सॉल्व किया करें। डायरेक्शन का क्वेश्चन है, फटाफट सॉल्व करें आप लोग इसे। क्वेश्चंस को पढ़िए फिर इसका आंसर बताइए। तो देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, सोहन उत्तर दिशा में 10 किलोमीटर चलने के बाद वह वहां से वापस मुड़कर दक्षिण की ओर 6 किलोमीटर चला। सोहन जो है उत्तर दिशा में 10 किलोमीटर गया भैया, ठीक है, और वहां से वापस मुड़कर दक्षिण की ओर 6 किलोमीटर फिर चला, तो दक्षिण की ओर यहाँ पे से फिर आ गया 6 किलोमीटर।
उसके बाद यहाँ पे फिर वह पूर्व की ओर तीन किलोमीटर चला, बताइए वह प्रारंभिक दिशा से पूर्व इधर है ना, तो तीन किलोमीटर फिर चला, तो यहाँ से प्रारंभिक बिंदु से उसकी जो है दूरी कितनी है ये आपको बताना है। ये यहाँ पे ये दूरी आपको पता करना है। तो ये जो दूरी हो जाएगी, ये आपकी जो दूरी होगी पाँच किलोमीटर होगी, पाँच किलोमीटर, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। चलिए नीचे दिए गए शब्दों को एक अर्थ पूर्ण क्रम में रखिए तथा फिर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही क्रम को चुनिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। डायरेक्शन वाले को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आ जाएगा, कुछ नहीं उसमें। आठवां का जवाब दीजिए सभी लोग। शब्दों को तार्किक क्रम में आपको जो है बैठाना है इसमें। देखिए सबसे पहले इसमें गांव आएगा, गांव का कोड यहाँ पे दो दिया गया है। गांव के बाद आपका तहसील आ जाएगा, तहसील का कोड यहाँ पे चार है। तहसील के बाद आपका जो है इसमें जिला आएगा, जिला का यहाँ पे कोड क्या है, वन है, ठीक है। उसके बाद राज्य, राज्य का यहाँ पे क्या है, तीन। राज्य के बाद राष्ट्र यानी कि देश पाँच। दो सौ इकतालीस पैंतीस, दो सौ इकतालीस पैंतीस, दो सौ इकतालीस पैंतीस, ऑप्शन ए वाला आपका मैच कर रहा है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से जो है सही विकल्प का चयन कीजिए। जिस प्रकार यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भारत नहीं है, ये ता आपका नहीं, जिस प्रकार जो है भार किलोग्राम से संबंधित है उसी प्रकार और किससे संबंधित है आपको बताना है। तो जिस प्रकार भार को किलोग्राम में मापते हैं तो उसी प्रकार दूरी को किलोमीटर में मापते हैं हम, ठीक है। बी वाला आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, यदि आज बुधवार है तो आगामी रविवार के 25 दिन बाद कौन सा दिन होगा? यदि आज जो है बुधवार है यानी कि वेडनेसडे है तो आ तो आगामी रविवार के 25 दिन बाद कौन सा दिन होगा? दसवां का जवाब देंगे सभी लोग। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अच्छे से सॉल्व करिए, कुछ भी ट्रिक कुछ भी फार्मूला नहीं लगेगा, बस पेन कॉपी अपने पास लेके बैठिए, क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहें। अभी आपके पास बहुत ही समय है एग्जाम के बारे में। एक बार फिर से क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, फिर मैं इसे सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे और साइड किए दे रहा हूँ मैं। यदि आज बुधवार है, आज क्या है, बुधवार है, यहाँ पे देखिए आज बुधवार है तो आगामी रविवार के 25 दिन बाद कौन सा दिन होगा? आगामी रविवार, तो रविवार देखिए यहाँ पे बुध के बाद बृहस्पतिवार हो गया, शुक्र हो गया, शनिवार हो गया और यहाँ पे संडे यानी कि रविवार हो गया। तो यहाँ के बाद, यहाँ से 25 दिन बाद जो है कौन सा दिन होगा, 25 दिन बाद। तो सबसे पहले हम 25 दिन में ऑड डेज पता करेंगे, 7 से डिवाइड कर देंगे हम 25 को, सात से डिवाइड करेंगे पच्चीस में, सात त्रिक इक्कीस आ गया, यहाँ पे बचा क्या चार, चार आपका ऑड डेज आ गया है, ठीक है। अब तो सात से कटेगा नहीं, तो यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे संडे तक कर लिए थे ना, संडे के बाद पूछा जा रहा है, तो संडे के बाद क्या आएगा, मंडे आएगा, चार आ गया ना, चार तक हम काउंट कर लेंगे, Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday. Thursday means बृहस्पतिवार, तो ऑप्शन सी वाला आपका सही है। तो आज बुधवार है, आगामी रविवार के 25 दिन बाद जो दिन होगा वो होगा बृहस्पतिवार। एक बार प्रैक्टिस करिएगा, हर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करिएगा, ऑटोमेटिक इस तरीके के क्वेश्चंस आपको आने लगेंगे, ठीक है। कैलेंडर, चलिए, यदि आप किसी कतार में दोनों सिरे से गिनने पर बारहवें व्यक्ति हैं तो कतार के कुल कितने व्यक्ति हैं या कतार में कुल कितने व्यक्ति हैं ये आपको बताना है। थर्टीन का जवाब देंगे सभी लोग। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और नॉर्मल क्वेश्चन है बिल्कुल। यदि आप किसी कतार में, ये कतार हो गई, दोनों सिरों से गिनने पर आप बारहवें व्यक्ति हैं, यहाँ पे बारहवें व्यक्ति हैं मान लीजिए, तो कतार में कुल कितने व्यक्ति हैं ये आपको बताना है। इसे नॉर्मल आप लोग जो है काउंट भी कर सकते हैं, जैसे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह आ गया ना, इधर से भी गिन लीजिए, ग्यारह, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया, सात हो गया, आठ हो गया, नौ दस ग्यारह बारह। अब सबको गिन लीजिए, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, तेईस इस पंक्ति में टोटल लोग हैं, ठीक है। ऑप्शन सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा सा पेन खिंचा के आप लोग इसको पता कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपके क्या पूछा जा रहा है, यदि P का अर्थ प्लस है और Q का अर्थ माइनस है, R का डिवाइड है, S का मल्टीप्लाई है, तो दिए गए समीकरण का मान ज्ञात कीजिए। फटाफट मान ज्ञात कीजिए। इसमें बैड मॉस का जो है क्वेश्चंस हैं। चलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सोलह, तो सबसे पहले हम सोलह यहाँ पे लिख लेंगे और मैं थोड़ा कम किए दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सोलह लिखा हुआ है ना, सोलह। उसके बाद यहाँ पे एस लिखा है, यहाँ पे देखिए एस को कहा क्या गया है, मल्टीप्लाई, गुणा का चिन्ह लगा है। उसके बाद साठ है, साठ लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आर, आर को यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे देखिए आर का अर्थ है क्या, भाग, भाग का चिन्ह लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पे दस लिखा हुआ है, दस लिख लेंगे। उसके बाद क्यू, क्यू को यहाँ पे क्या क्या है, क्यू का अर्थ है माइनस, माइनस लगाएंगे। यहाँ पे छः लिखा हुआ है, यहाँ पे छः लिख लेंगे। उसके बाद पी का अर्थ क्या है, यहाँ पे देखिए प्लस है, प्लस लगा लेंगे। उसके बाद सात लिखा है, सात यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। ये अब इसे हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम डिवाइड को सॉल्व करेंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई को, प्लस को, माइनस को। तो यहाँ पे देखिए डिवाइड यहाँ पे है ना, तो सोलह को उतार लेंगे हम, दस छक्के साठ माइनस छः प्लस सात हो गया। अब सोलह छक्के छियानवे, इधर मैं सॉल्व किए दे रहा हूँ, सोलह छक्के छियानवे माइनस छः प्लस के सात। अब यहाँ पे छियानवे हो गया और सात को इधर लाएंगे, माइनस छः, ये एक सौ तीन हो गया आपका, माइनस छः, एक सौ तीन में से जब हम छः माइनस करेंगे तो यहाँ पे सत्तानवे आ जाएगा आपका, बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन बी वाला। ठीक है, समझ में आ गया, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, सत्तानवे आंसर आएगा आपका, किसी भी तरीके से आप लोग लगा सकते हैं इसे। ठीक है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में मास्टर को N C V X J X लिखा जाता है तो उसी कोड भाषा में डॉक्टर को कैसे लिखा जाएगा, ये आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, सरल प्रश्न है, सभी लोग जवाब देंगे। तो देखिए एम में क्या ऐड किया गया, क्या मतलब माइनस किया गया कि एन कैसे आ गया। एम में प्लस का वन ऐड किया गया, एन हो गया। उसी तरह ए में प्लस टू ऐड किया गया तो सी आ गया। उसी प्रकार एस में प्लस थ्री किया गया, मतलब एक एक जोड़ते इसमें चले गए हैं। तो डी में हम एक ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा। ओ में ओ में जब हम ऐड करेंगे प्लस टू तो यहाँ पे क्यू आ जाएगा। एक एक हमें ऐड करते हुए चले जाना है। सी में आपका जो है जब हम ऐड करेंगे तीन तो यहाँ पे आ जाएगा एफ। टी में जब हम चार ऐड करेंगे तो एक्स आ जाएगा। उसके बाद ओ में प्लस फाइव करेंगे तो यहाँ पे टी आ जाएगा। आर में प्लस सिक्स करेंगे तो एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो आपका ये वाला मिला है ना, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। एक एक ऐड करते हुए आपको चला जाना है। ठीक है, चलिए इसको देखिए, इसमें आपको पूर्ण करना है सीरीज को। यहाँ पे क्या आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह पे, बिल्कुल सरल है। यहाँ पे F G H I J K L M N O P Q के बाद क्या आएगा बताइए। बिल्कुल A B C D series से लिखे हुए है तो O P Q R S T, ये देखिए। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अगला प्रश्न देखिए, ये आ गया क्वेश्चन, अभी और क्वेश्चन है, इसको बताइए सभी लोग, पढ़िए अच्छे से फिर बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। एक क्वेश्चन फिर ये आपका है, ये तो बिल्कुल इजी प्रश्न है। तो ये दोनों क्वेश्चंस आपके होमवर्क हैं, ये वाला और ये वाला, ये जो मैंने आपको दिया ये वाला, इसको आपके सॉल्व करके जो है बताना है कमेंट बॉक्स में, और कल की क्लास में इसका राइट आंसर मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, और पंद्रह प्रश्न में से आपके जितने भी प्रश्न सही हुए हों तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम स्कोर जरूर बताइएगा। कुछ डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली क्लास पे, तब तक के लिए थैंक यू.